नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर शैशवावस्था, बाल्यावस्था और किशोरावस्था से संबंधित आपको 150 प्रश्न मिलेंगे, जिसमें आपको 50 प्रश्न का फर्स्ट पार्ट, 50 प्रश्न का सेकंड पार्ट दिया, यानी कि टोटल 100 प्रश्न आपको दे चुके हैं। अब आपको यहाँ पर फिर से 50 प्रश्न मिलेंगे और थर्ड पार्ट यानी कि टोटल आपको यहाँ पर 150 प्रश्न मिलने वाले हैं। 101 से लगाकर 150 तक आपको इस वीडियो के माध्यम से प्रश्न मिलेंगे। यदि आपने दो पार्ट नहीं देखे हैं तो उनको देख लीजिएगा, वहाँ पर आपको शैशवावस्था, किशोरावस्था और बाल्यावस्था से संबंधित काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न दिए गए हैं, तो पहले उनको देख लीजिएगा, उसके बाद इस वीडियो को देखिएगा। शुरुआत करते हैं। शुरुआत करने से पहले वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो शुरुआत करते हैं। यहाँ पर देखिए आज का पहला प्रश्न है आपका शैशवावस्था की प्रमुख विशेषता। यहाँ पर देखिए शैशवावस्था की प्रमुख विशेषता आपको बताना है। नैतिक भावना, संवेगों का प्रबल प्रदर्शन, काम प्रवृत्ति का प्रकाशन या फिर अनुकरण द्वारा सीखने की प्रवृत्ति। शैशवावस्था की प्रमुख विशेषता क्या है? तो जो शैशवावस्था में जो बच्चा होता है वो अनुकरण द्वारा सीखता है, देखकर सीखता है। तो यहाँ पर अनुकरण द्वारा सीखने की जो प्रवृत्ति है ये शैशवावस्था की प्रमुख विशेषता है। जो नैतिक भावना है, जो नैतिक भावना है ये शैशवावस्था में नहीं होती है। बात करते हैं संवेगों का प्रबल प्रदर्शन, तो जो संवेगों का प्रबल प्रदर्शन है ये शैशवावस्था में नहीं होता है। शैशवावस्था में जो संवेग होते हैं वो क्षीण होते हैं, जैसे कि जो बच्चा होता है वो पल भर में रोने लग जाता है, पल भर में हंसने लग जाता है। तो इसमें जो संवेग होते हैं वो प्रबल प्रदर्शन उसका नहीं होता है। क्या होता है? क्षीण होता है। काम प्रवृत्ति का जो प्रकाशन होता है ये जो काम प्रवृत्ति होती तो है शैशवावस्था में, लेकिन उसका जो प्रकाशन होता है वो शैशवावस्था में नहीं होता है। कब होता है यदि पूछा जाए कि काम प्रवृत्ति का जो प्रकाशन है ये किस अवस्था में होता है, तो याद रखिएगा ये किशोरावस्था में होता है, ना कि शैशवावस्था में। तो यहाँ पर पहला विकल्प, दूसरा विकल्प और तीसरा विकल्प तीनों ही गलत है। अनुकरण द्वारा सीखता है बच्चा शैशवावस्था में, तो ये इसकी प्रमुख विशेषता होगी। आगे बढ़ते हैं, दूसरा प्रश्न है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, किशोरावस्था के आकस्मिक विकास का जो सिद्धांत है ये कब व किसके द्वारा दिया गया? 1904 में हॉलिंगवर्थ के द्वारा, स्टेनले हॉल के द्वारा, 1902 में हॉल के द्वारा या फिर 1904 में थॉर्नडाइक के द्वारा। किशोरावस्था के आकस्मिक विकास का जो सिद्धांत है कब व किसके द्वारा दिया गया, तो याद रखिएगा हमेशा ये 1904 में स्टेनली हॉल के द्वारा दिया गया। यहाँ पर सेकंड वाला जो विकल्प होगा वो बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न है, वातावरण और संगठित सामाजिक साधनों के ऐसे विशिष्ट कारक हैं जिनका बालक के सामाजिक विकास की दशा पर निश्चित प्रभाव पड़ता है। यहाँ कथन किसका है? यहाँ पर जो कथन दिया गया है ये किसके द्वारा दिया गया है बताना है। स्किनर व हैरीमैन के द्वारा, स्वारे तथा डेलफोर्ड के द्वारा, गैरिसन वार्नी के द्वारा या फिर क्रो एवं क्रो के द्वारा। जितने भी इंपॉर्टेंट कथन है मैं बता चुका हूँ, और भी जो कथन है इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। तो यहाँ पर जो कथन दिया गया है ये स्किनर व हैरी के द्वारा दिया गया, हैरीमैन के द्वारा दिया गया कथन है।
निम्नलिखित में से कौन सा किशोरावस्था में सामाजिक विकास का एक लक्षण नहीं है? यहाँ पर देखिए किशोरावस्था में सामाजिक विकास का कौन सा लक्षण नहीं है पूछा गया है। अपने वही समूह का एक सक्रिय सदस्य, विपरीत लिंग के प्रति आकर्षण, मैत्री संबंधों में भारी कमी या फिर विशिष्ट रुचियों में विस्तार। तो यहाँ पर सही आंसर होगा मैत्री संबंधों में भारी कमी। ये किशोरावस्था में सामाजिक विकास का एक लक्षण नहीं है। तो तीसरा वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न है आपका, बालकों की सोच अमूर्तता की अपेक्षा मूर्त अनुभव एवं प्रत्यय से होता है, होती है। यहाँ अवस्था, यहाँ पर देखिए अवस्था पूछी गई है। बालकों की सोच अमूर्तता की अपेक्षा मूर्त अनुभव एवं प्रत्यय से होती है। अवस्था कौन सी है? सात से बारह वर्ष, बारह वर्ष से वयस्कता का, दो से सात वर्ष या फिर जन्म से दो वर्ष तक। तो यहाँ पर अवस्था पूछी गई है। राइट आंसर आपका होगा सात से बारह वर्ष तक की अवस्था। बालकों की सोच अमूर्तता की अपेक्षा मूर्त अनुभव एवं प्रत्यय से होती है। कौन सी अवस्था होती है? सात से बारह वर्ष तक की अवस्था होती है। निम्नलिखित में से कौन सी किशोरावस्था की विशेषता नहीं है? यहाँ पर देखिए किशोरावस्था की विशेषता कौन सी नहीं है पूछा गया है। रुचियों में परिवर्तन, खोखली मित्रता, समूह को महत्व या फिर विद्रोह की भावना। तो यहाँ पर देखिए रुचियों में परिवर्तन, समूह को महत्व और विद्रोह की भावना, ये जो तीनों विशेषता है किशोरावस्था के अंतर्गत आती है। लेकिन खोखली जो मित्रता है ये किशोरावस्था की विशेषता नहीं होती है, ये बाल्यावस्था की विशेषता होती है। किसकी होती है? बाल्यावस्था की यह विशेषता होती है खोखली मित्रता। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, सेकंड वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही होगा। दस या बारह वर्ष का बालक स्वाभाविक तौर पर बहिर्मुख व्यक्तित्व वाला होता है। यहाँ कथन किसका? यहाँ पर जो कथन दिया गया है कि दस या बारह वर्ष का बालक स्वाभाविक तौर पर बहिर्मुखी व्यक्तित्व वाला होता है, यह कथन किसका है? हरलोक का है, ब्लेयर का है, रास का या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो दिया गया कथन है यह रास के द्वारा दिया गया कथन है। एरिक्सन के मनोसामाजिक विकास के सिद्धांत के अनुसार किशोरावस्था की विशेषता, यहाँ पर देखिए एरिक्सन ने कौन सा सिद्धांत दिया है? मनोसामाजिक विकास का सिद्धांत दिया है। कितनी अवस्थाएं बताई है? आठ अवस्थाएं बताई है। आठों अवस्थाएं मैंने फर्स्ट पार्ट में आपको बता दी है, यदि आपने नहीं देखा है वीडियो उसको देख लीजिएगा। यहाँ पर किशोरावस्था की विशेषता पूछी गई, आठों में से कौन सी है? सृजनात्मक बनाम ठहराव है, संपूर्णता बनाम हताशा है, उद्यमिता बनाम हीन भावना या फिर तादात्मकता बनाम भ्रांति है। तो यहाँ पर किशोरावस्था की विशेषता पूछी गई है, तो ये तादात्मकता बनाम भ्रांति होगा, यानी कि डी वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही होगा। बालक अपने को अति विशाल संसार में पाता है और उसके बारे में जल्दी से जल्दी जानकारी प्राप्त करना चाहता है, यह कथन किसके द्वारा दिया गया? रास के, जोन्स के, स्ट्रेंग के या फिर स्पीयरमैन के, सॉरी सिम्पसन लिखा हुआ सिम्पसन के। तो यहाँ पर जो कथन है ये किसके द्वारा दिया गया है? तो यहाँ पर कथन स्ट्रेंग के द्वारा दिया गया कथन है। इनका कहना है कि बालक अपने को अति विशाल संसार में पाता है और उसके बारे में जल्दी से जल्दी जानकारी प्राप्त करना चाहता है, ये स्ट्रेंग के द्वारा कहा गया।
विद्रोह की भावना की प्रवृत्ति निम्न में से किस अवस्था से संबंधित है? बाल्यावस्था, शैशवावस्था, पूर्व किशोरावस्था या फिर मध्य किशोरावस्था। थोड़ी देर पहले ही मैंने एक विशेषता में विद्रोह की भावना बताया था कि इसका सही आंसर क्या होगा, किशोरावस्था। लेकिन यहाँ पर देखिए दो किशोरावस्था है, पूर्व किशोरावस्था और मध्य किशोरावस्था। थोड़ी देर पहले मैंने आंसर आपको दिया था, तीन विशेषता बताई थी, तीनों में विद्रोह की भावना भी थी और वहां पर मैंने बताया था कि तीनों की तीनों किशोरावस्था की विशेषता है, लेकिन कौन सी किशोरावस्था, पूर्व किशोरावस्था या फिर मध्य किशोरावस्था। तो राइट आंसर क्या होगा, मध्य किशोरावस्था। याद रखिएगा विद्रोह की भावना की जो प्रवृत्ति है ये मध्य किशोरावस्था की अवस्था से संबंधित है। डायरेक्टली यहाँ पर किशोरावस्था आता तो आप डायरेक्टली इसका आंसर लगा सकते थे, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं हुआ है, इसलिए यहाँ पर मध्य किशोरावस्था आपका सही आंसर होगा। आत्मसम्मान की भावना का लक्षण प्रकट करती है बाल्यावस्था, किशोरावस्था, शैशवावस्था या फिर वयस्कावस्था। आत्मसम्मान की भावना, जहां पर आत्मसम्मान की भावना आ जाए वहां पर डायरेक्टली राइट आंसर आपका क्या होगा, किशोरावस्था। याद रखिएगा किशोरावस्था में आत्मसम्मान की भावना के जो लक्षण होते हैं वो प्रकट होते हैं। तो यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प आपका सही होगा। शिशु में काम प्रवृत्ति बहुत प्रबल होती है पर वयस्कों की भांति उसकी अभिव्यक्ति नहीं होती। यहाँ पर जो कथन दिया गया है ये किसका दिया है, सॉरी किसके द्वारा दिया गया है, फ्रायड के, वैलेंटाइन के, गेसेल के या फिर स्टेंग के। तो यहाँ पर जो दिया गया कथन है ये सिगमंड फ्रायड के द्वारा दिया गया कथन है कि शिशु में काम प्रवृत्ति बहुत प्रबल होती है पर वयस्कों की भांति उसकी अभिव्यक्ति नहीं होती। ये सिगमंड फ्रायड के द्वारा कहा गया कथन है। किस अवस्था को जीवन का अनोखा काल कहते हैं? देखिए जीवन का अनोखा काल किस अवस्था को कहते हैं, वैसे तो मैंने फर्स्ट और सेकंड पार्ट दोनों में ही इसका आंसर दे दिया था, फिर से एक बार दे देता हूं। शैशवावस्था है, बाल्यावस्था है, किशोरावस्था है या फिर युवा अवस्था है। राइट आंसर आपका यहाँ पर होगा बाल्यावस्था। याद रखिएगा बाल्यावस्था को जीवन का अनोखा काल कहते हैं। शैशवावस्था को किस नाम से जाना जाता है? जो शैशवावस्था है उसे किस नाम से जाना जाता है? जीवन का सबसे महत्वपूर्ण काल, सीखने का आदर्श काल, भावी जीवन का आधारशिला, आधारशिला या फिर अनोखा काल। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। देखिए शैशवावस्था को किस नाम से नहीं जाना जाता, नेगेटिव प्रश्न पूछा गया है। तो जीवन का सबसे महत्वपूर्ण काल, सीखने का आदर्श काल और भावी जीवन की आधारशिला, ये तीनों ही शैशवावस्था के नाम है या फिर शैशवावस्था की विशेषता आप कह सकते हैं। अनोखा काल, अनोखा काल शैशवावस्था को नहीं कहा जाता है, किसको कहा जाता है? बाल्यावस्था को। याद रखिएगा बाल्यावस्था को अनोखा काल कहते हैं, ना कि शैशवावस्था को। तो यहाँ पर डी वाला जो विकल्प होगा वो आपका बिल्कुल सही होगा। किस अवस्था में स्वसम्मान की भावना सबसे अधिक पाई जाती है? स्वसम्मान की भावना, वैसे तो थोड़ी देर पहले मैंने बताया था, शायद इसका आंसर बाल्यावस्था है, किशोरावस्था है, वयस्कावस्था है या फिर वृद्धावस्था है। राइट आंसर आपका होगा यहाँ पर किशोरावस्था। किशोरावस्था स्वसम्मान की भावना इसमें सबसे अधिक पाई जाती है।
शैशवावस्था में बालक में कौन सी विशेषताएं पाई जाती है? क्षणिक मित्रता, अनुकरण करना, आश्रित होना या फिर उपरोक्त सभी। यहाँ पर देखिए शैशवावस्था में पूछा गया है तो इसमें क्षणिक मित्रता भी होती है, अनुकरण करके सीखता है और आश्रित होना, देखिए शैशवावस्था में जो बालक होता है वो आश्रित होता है। तो यहाँ पर उपरोक्त सभी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। स्फूर्ति की जो अवस्था है वो किस अवस्था को कहा जाता है? शैशवावस्था को, बाल्यावस्था को, किशोरावस्था को या फिर युवा अवस्था को? राइट आंसर आपका यहाँ पर होगा बाल्यावस्था को। जो स्फूर्ति की अवस्था होती है वो बाल्यावस्था को कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा किशोरावस्था का लक्षण नहीं है? शारीरिक परिवर्तन, व्यवहार में स्थिरता, अस्थिरता की समस्या या फिर संवेगात्मक समस्याएं। यहाँ पर किशोरावस्था का लक्षण कौन सा नहीं है पूछा गया है। राइट आंसर आपका होगा शारीरिक परिवर्तन। ये किशोरावस्था का लक्षण नहीं है, तो पहला वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही होगा। कौन सा कथन शैशवावस्था का नहीं है? यहाँ पर भी नेगेटिव प्रश्न पूछा गया है। शैशवावस्था का लक्षण कौन सा नहीं है या फिर कथन कौन सा नहीं है? स्वार्थी व स्वकेंद्रित क्षणिक मित्रता, संवेगों का प्रदर्शन या फिर खेलों में रुचि। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा खेलों में रुचि। याद रखिएगा यहाँ पर स्वार्थी व स्वकेंद्रित क्षणिक मित्रता और संवेगों का प्रदर्शन, ये तीनों ही शैशवावस्था की विशेषताएं हैं। यहाँ पर खेलों में रुचि, ये जो विशेषताएं हैं ये किसकी हैं? ये बाल्यावस्था की विशेषता है। खेलों में रुचि जो होती है वो बाल्यावस्था में होती, ना कि शैशवावस्था में होती है। तो यहाँ पर आपका डी वाला विकल्प बिल्कुल सही होगा। ए किस अवस्था में बालकों में नई खोज करने की और घूमने की प्रवृत्ति बहुत अधिक बढ़ जाती है, वो कौन सी अवस्था है? शैशवावस्था, युवावस्था, किशोरावस्था या फिर बाल्यावस्था। राइट आंसर आपका होगा यहाँ पर बाल्यावस्था। याद रखिएगा बाल्यावस्था में बालकों में नई खोज करने की और घूमने की जो प्रवृत्ति होती है वो बहुत अधिक बढ़ जाती है। तो यहाँ पर डी वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही होगा। बालक के हाथ, पैर व नेत्र उसके प्रारंभिक शिक्षक हैं, इन्हीं के द्वारा वह पाँच वर्ष में ही पहचान कर सकता है, सोच सकता है और याद कर सकता है। यहाँ पर दिया गया कथन किसका है? रूसो का है, वैलेंटाइन का है, गेसल का है या फिर सिगमंड फ्रायड का है? राइट आंसर आपका होगा रूसो का। जो दिया गया कथन है ये किसका होगा? रूसो का होगा। किसके अनुसार किशोरावस्था वो समय है जिसमें विचारशील व्यक्ति बाल्यावस्था से परिपक्वता की ओर संक्रमण करता है? ये किसके अनुसार यानी किसका कथन है? जरसिल्ड का है, रास का है, जोन्स का है या किलपैट्रिक का है? राइट आंसर आपका होगा जरसिल्ड का। जो दिया गया कथन है जरसिल्ड के द्वारा दिया गया कथन है। शैशवावस्था की निम्न में से कौन सी विशेषता नहीं है? यहाँ पर देखिए शैशवावस्था की कौन सी विशेषता नहीं है पूछा गया है।
शारीरिक विकास में तीव्रता, मानसिक विकास में तीव्रता, दूसरों पर निर्भरता या फिर नैतिकता निर्माण। तो यहाँ पर देखिए शैशवावस्था की जो विशेषता नहीं है उसके बारे में पूछा गया है। राइट आंसर आपका होगा नैतिकता निर्माण। नैतिकता निर्माण यहाँ पर आपका बिल्कुल सही होगा। ये शैशवावस्था की विशेषता नहीं है, तो यहाँ पर डी वाला विकल्प आपका सही होगा। स्टेनली हॉल ने किशोरावस्था को कैसी अवस्था कहा है? सुखद कहा है, कल्पनात्मक कहा है, संवेगात्मक कहा है या फिर तूफानी व तनावपूर्ण कहा है। यदि आपने स्टेनली हॉल की जो परिभाषा है वो पढ़ी है तो आप आसानी से आंसर दे सकते हैं, या फिर फर्स्ट या सेकंड पार्ट आपने देख लिए हैं तो भी आप यहाँ पर आसानी से आंसर दे सकते हैं कि स्टेनली हॉल ने जो किशोरावस्था को कहा है वो तूफानी व तनावपूर्ण अवस्था कहा है। इन्होंने कौन सा कथन दिया, कौन सी परिभाषा दी है कि किशोरावस्था बड़े संघर्ष, तनाव, तूफान व विरोध की अवस्था है। किसका कहना है? स्टेनली हॉल का कहना है। तो यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही होगा। शिशु रंगों को पहचानने लगता है, उसे हल्के व भारी का ज्ञान होने लगता है, वह घर के कामों में सहायता करने लगता है। कितने वर्ष में? एक वर्ष, दो वर्ष, तीन वर्ष या फिर चार वर्ष। राइट आंसर आपका होगा यहाँ पर चार वर्ष। फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा। निम्न अवस्थाओं में से किसे समस्याओं की अवधि कहा जाता है? बाल्यावस्था को, किशोरावस्था को, वयस्कावस्था को या फिर उक्त सभी को। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा किशोरावस्था को। याद रखिएगा किशोरावस्था को समस्याओं की अवधि कहा जाता है। यहाँ पर सेकंड वाला विकल्प आपका सही होगा। निम्नलिखित में से किस अवस्था में बच्चे अपने समवयस्क समूह के सक्रिय सदस्य हो जाते हैं? किशोरावस्था, पूर्व बाल्यावस्था, प्रौढ़ावस्था या फिर बाल्यावस्था। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, काफी बार एग्जाम में पूछा गया है। राइट आंसर आपका होगा किशोरावस्था। याद रखिएगा किशोरावस्था में बच्चे अपने समवयस्क समूह के सक्रिय सदस्य हो जाते हैं। तो पहला वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही होगा। किशोरावस्था खुशी रहित समय क्यों समझा जाता है? जो किशोरावस्था होती है इसको खुशी रहित समय क्यों समझा जाता है? किशोरों की आवश्यकता भिन्न होती है, बिल्कुल सही है। शारीरिक परिवर्तन से उन्हें नए अनुभव तथा नई आवश्यकताएं महसूस होती है, ये भी बिल्कुल सही है। किशोर महसूस करते हैं कि लोग उन्हें नकार रहे हैं, तीसरा वाला विकल्प भी बिल्कुल सही है। इन तीनों के ही कारण उन्हें खुशी रहित समय समझा जाता है। तो ये आपका जो सही आंसर होगा वो उक्त सभी होगा। शैशवावस्था में सामाजिक विकास के संबंध में कौन सा कथन सही है? टोली बनाने लगता है, सामाजिक चेतना का विकास हो जाता है, प्रेम व क्रोध के व्यवहार में अंतर समझने लगता है और समाज के नेताओं से संबंध स्थापित करता है। यहाँ पर शैशवावस्था में सामाजिक विकास के संबंध में कौन सा कथन सही है इसके बारे में आपको यहाँ पर बताना है। राइट आंसर होगा प्रेम व क्रोध के व्यवहार में अंतर समझने लगता है, यानी कि तीसरा वाला विकल्प आपका सही होगा।
छः से दस वर्ष की अवस्था में बालक रुचि लेना आरंभ करता है धर्म में, मानव शरीर में, यौन संबंधों में या फिर विद्यालयों में। राइट आंसर आपका यहाँ पर होगा विद्यालयों में। छः से दस वर्ष की अवस्था में जो बालक है वो विद्यालयों में रुचि लेना आरंभ करता है। बाल्यावस्था में बच्चा सबसे अधिक रुचि किसमें लेता है? यहाँ पर देखिए बाल्यावस्था में पूछा गया है, लेख में, कहानी में, निबंध में या फिर नाटक में। बाल्यावस्था में बच्चा सबसे अधिक रुचि किसमें रखता है? तो ये याद रखिएगा कहानी में रखता है। इंपॉर्टेंट है, बाल्यावस्था में बच्चा जो सबसे अधिक रुचि रखता है वो कहानी में रखता है। उत्तर बाल्यावस्था में बालक भौतिक वस्तुओं के किस आवश्यक तत्व में परिवर्तन सामान्य लगता है? द्रव्यमान में, द्रव्यमान और संख्या में, संख्या में या फिर द्रव्यमान संख्या और क्षेत्र में। यहाँ पर उत्तर बाल्यावस्था में पूछा गया है तो द्रव्यमान संख्या और क्षेत्र इन तीनों में ही परिवर्तन सामान्य लगता है, यानी कि फोर्थ वाला विकल्प आपका सही होगा। शैशवावस्था के संबंध में सही कथन आपको यहाँ पर बताना है, कौन सा सही कथन है? छोटा शिशु अकेले ही खेलना चाहता है, बिल्कुल सही है, आपने देखा होगा जो छोटा शिशु होता है वो अकेले ही खेलना पसंद करता है। दूसरा विकल्प है शैशवावस्था के अंतिम वर्षों में शिशु में सामाजिक भावना का विकास होने लगता है, बिल्कुल सही, बी वाला विकल्प भी आपका सही है शैशवावस्था के संबंध में। चार पाँच वर्ष का बालक अपने छोटे भाई बहनों या साथियों का बचाव करने का प्रयास करता है, तीसरा भी बिल्कुल आपका सही संबंध होगा शैशवावस्था के। तो यहाँ पर उपरोक्त सभी सही, यानी कि डी वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। नवजात के स्वास्थ्य को जांचने के लिए प्रयोग में ली जाने वाली या फिर कह सकते हैं मापने स्केल कौन सी है? एंथ्रोपोमेट्रिक नाप है, A P G A R scale है, W I S C scale है या फिर सी ए टी स्केल है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा A P G A R scale. याद रखिएगा नवजात के स्वास्थ्य को जांचने के लिए प्रयोग में ली जाने वाली जो मापनीय स्केल है वो A P G A R scale है। अब इसका मतलब क्या होता है, इसका फुल फॉर्म क्या होता है, उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। ए पी जी ए आर ये जो नाम है इसका फुल फॉर्म क्या होता है इसके बारे में आपको, आपको पता होना चाहिए। ए से होता है अपीयरेंस होता है, पी से पल्स होता है, जी से ग्रीमियस होता है, ए से एक्टिविटी होती है और आर से रेस्पिरेशन होता है। अब इसका फुल फॉर्म क्या है और भी इसके फुल फॉर्म निकलते हैं, इसका मतलब क्या होता है। देखिए अपीयरेंस से होता है कि इससे बाहरी बनावट को, रूपरेखा को देखा जाता है कि इसका सही है या नहीं। जो बच्चा होता है उसकी जो बाहरी बनावट होती है उसको देखा जाता है और उसमें ये देखा जाता है कि सही है या फिर नहीं। पल्स का मतलब होता है, यहाँ पर पी से होता है पल्स, और पल्स का मतलब होता है पल्स से इसकी चेक की जाती है बच्चे की कि उसकी चल रही है या फिर नहीं। जी से होता है ग्रिमेस, और ग्रिमेस का मतलब होता है मुख में कोई विकृत, विकृति तो नहीं है, ये भी देखा जाता है। ऐसे होता है एक्टिविटी, बच्चा सही क्रियाकलाप कर रहा है या नहीं, इसकी भी जांच की जाती है। आर से होता है रेस्पिरेशन। और रेस्पिरेशन का मतलब होता है जो श्वसन की क्रिया है वो प्रॉपर चल रही है या फिर नहीं, ये सबकी जांच की जाती है, इसे ही A P G A R scale कहा जाता है। तो ये याद रखिएगा, इसका फुल फॉर्म भी याद रखिएगा और इसका मतलब भी याद रखिएगा। तो यानी कि आपका सही आंसर क्या होगा, बी वाला। यहाँ पर आपसे directly A P G A R scale के बारे में ही पूछा जाएगा, यानी कि यही आपके विकल्प में दे रखा होगा, इसका फुल फॉर्म भी आपको पता होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आप, किस अवस्था में बालक माता पिता की छत्र छाया से निकलकर सामाजिक होना चाहता है? शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था या फिर प्रौढ़ावस्था। राइट आंसर आपका यहाँ पर होगा बाल्यावस्था। याद रखिएगा बाल्यावस्था में बालक माता पिता की छत्र छाया से निकलकर सामाजिक होना चाहता है, यानी कि बी वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न है, दो वर्ष की उम्र तक बालक में लगभग सभी संवेगों का विकास हो जाता है। यहाँ कथन किसका है? स्टेन का, वैलेंटाइन का, गेसल का या फिर ब्रिजेस का। राइट आंसर आपका होगा यहाँ पर ब्रिजेस। याद रखिएगा इनका कहना है कि दो वर्ष की उम्र तक बालक में लगभग सभी संवेगों का विकास हो जाता है। बाल्यावस्था को किस नाम से नहीं जाना जाता? अब जो बाल्यावस्था है उसे किस नाम से नहीं जाना जाता? निर्माणकारी काल, प्रारंभिक विद्यालय की आयु, शैक्षिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण काल या फिर जीवन का सबसे महत्वपूर्ण काल। तो बाल्यावस्था को निर्माणकारी काल, प्रारंभिक विद्यालय की आयु और शैक्षिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण काल के नाम से भी जाना जाता है। लेकिन जीवन का जो सबसे महत्वपूर्ण काल है वो बाल्यावस्था नहीं है। कौन सी अवस्था है? तो वो शैशवावस्था है। याद रखिएगा शैशवावस्था जीवन का सबसे महत्वपूर्ण काल है। तो यानी कि आपका जो सही आंसर होगा वो डी वाला होगा। अगला प्रश्न है, संवेगात्मक शक्ति का सर्वाधिक प्रभाव किस अवस्था में होता है? बाल्यावस्था में होता है, शैशवावस्था में, प्रौढ़ावस्था में या फिर किशोरावस्था में। तो संवेगात्मक शक्ति का जो सर्वाधिक प्रभाव होता है वो किशोरावस्था में होता है। समस्याओं की आयु व उलझन की अवस्था किसे कहते हैं? शैशवावस्था को, किशोरावस्था को, बाल्यावस्था को या फिर प्रौढ़ावस्था को। राइट आंसर आपका होगा किशोरावस्था को। किशोरावस्था को समस्याओं की आयु व उलझन की अवस्था इसे ही कहते हैं। सात से बारह वर्ष की जो अवस्था है उसमें अनुत्क्रमणीयशीलता पाई जाती है। संबंध संरक्षण व वर्गीकरण आदि संप्रत्यय विकसित हो जाते हैं। बालक सभी प्रश्नों के जवाब जानना चाहता है या फिर निगमनात्मक चिंतन पाया जाता है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो अनुत्क्रमणीयशीलता पाई जाती है ये सात से बारह वर्ष की अवस्था में नहीं पाई जाती है, ये दो से सात वर्ष की अवस्था में पाई जाती है। संबंध संरक्षण व वर्गीकरण आदि संप्रत्यय विकसित हो जाता है, ये बिल्कुल सही है, सात से बारह वर्ष तक की उम्र में होता है। बात करें यहाँ पर बालक सभी प्रश्नों के जवाब जानना चाहता है, तो ये जो जानना चाहता है ये तीन से छः वर्ष तक की अवस्था में जानना चाहता है। वो जो निगमनात्मक, निगमनात्मक चिंतन पाया जाता है ये किशोरावस्था में पाया जाता है। किसमें? किशोरावस्था में। तो I hope आपको जवाब मिल गया होगा। जो सात से बारह वर्ष की अवस्था होती है इसमें संबंध संरक्षण व वर्गीकरण, वर्गीकरण आदि संप्रत्यय विकसित हो जाते हैं, यानी कि बी वाला जो विकल्प होगा वो आपका बिल्कुल सही होगा।
अगला प्रश्न है, शैशवावस्था में कौन सा विकास तीव्र गति से होता है? शारीरिक विकास, मानसिक विकास, सामाजिक विकास या फिर भाषा का विकास। राइट आंसर आपका होगा शारीरिक विकास। याद रखिएगा जो शैशवावस्था में तीव्र गति से होता है वो शारीरिक विकास होता है। कौन सी किशोरावस्था की विशेषता नहीं है? यहाँ पर देखिए किशोरावस्था की विशेषता कौन सी नहीं है ये आपको बताना है। बहिर्मुखी व्यक्तित्व का विकास होता है, नैतिक गुणों का विकास होता है, विरोधी मानसिक दशाएं होती है या फिर वीर पूजा की भावना होती है। किशोरावस्था के बारे में आपको यहाँ पर बताना है। तो इसमें बहिर्मुखी व्यक्तित्व का विकास होता है, विरोधी मानसिक दशाएं होती हैं और वीर पूजा की भावना ही किशोरावस्था में ही उत्पन्न होती है। यहाँ पर नैतिक गुणों का विकास, जो नैतिक गुणों का विकास है ये किशोरावस्था की विशेषता नहीं है, ये किसकी विशेषता है? तो ये बाल्यावस्था की विशेषता के अंतर्गत आता है। खिलौनों की आयु कहा जाता है, किसको कहा जाता है? पूरी बाल्य, पूर्व बाल्यावस्था, उत्तर बाल्यावस्था, शैशवावस्था या फिर इनमें से सभी। राइट आंसर आपका होगा पूर्व बाल्यावस्था। याद रखिएगा इंपोर्टेंट प्रश्न है, खिलौनों की जो आयु होती है वो पूर्व बाल्यावस्था को कहा जाता है। किशोरों की जटिल अवस्था के कारण किशोरों के अध्ययन का विषय होना चाहिए शारीरिक, मानसिक, शरीर व मन संबंधी या फिर बौद्धिक। तो यहाँ पर देखो, देखो किशोरों की जटिल अवस्था के कारण किशोरों के अध्ययन का जो विषय होना चाहिए वो शरीर व मन संबंधी विषय होना चाहिए, यानी कि तीसरा वाला विकल्प आपका बिल्कुल सही होगा। कौन सी अवस्था में दोहराने की प्रवृत्ति तीव्र होती है? कौन सी अवस्था में जो बच्चा है वो दोहराने की प्रवृत्ति उसमें तीव्र होती है? शैशवावस्था, किशोरावस्था, बाल्यावस्था या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर आपका यहाँ पर होगा शैशवावस्था। शैशवावस्था में दोहराने की जो प्रवृत्ति होती है वो तीव्र होती है। पूर्व विद्यालय आयु, देखिए ये फर्स्ट और सेकंड पार्ट दोनों में मैंने बताया, फिर मैं आपको बता देता हूँ। ये पूर्व बाल्यावस्था है, उत्तर बाल्यावस्था है, पूर्व किशोरावस्था है या फिर उत्तर किशोरावस्था है। राइट आंसर आपका होगा पूर्व बाल्यावस्था। याद रखिएगा जो पूर्व बाल्यावस्था है ये पूर्व विद्यालय की आयु है। स्वप्रेम की भावना का जो विकास होता है वो कौन सी अवस्था में होता है? शैशवावस्था, किशोरावस्था, बाल्यावस्था या फिर उपरोक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर यहाँ पर होगा आपका शैशवावस्था। जो स्वप्रेम की भावना का जो विकास होता है ये शैशवावस्था में होता है। किसके अनुसार विकास ही वर्तमान की शक्ति एवं भावी आशा को प्रस्तुत करता है? ये किसके अनुसार या किसका कथन है? क्रो एंड क्रो का, रास का, वैलेंटाइन का या फिर मन का। राइट आंसर होगा Crow and Crow. Crow and Crow का कहना है कि किशोर ही वर्तमान की शक्ति एवं भावी आशा को प्रस्तुत करता है। श्रेष्ठा हर समय अपनी साज सज्जा को लेकर कांच के सामने खड़ी रहती है। उसके जिस अवस्था में होने की संभावना है वह अवस्था कौन सी है? उत्तर किशोर अवस्था की है, शैशवावस्था की है, बाल्यावस्था की या फिर प्रौढ़ावस्था की है। राइट आंसर होगा वहाँ जो अवस्था होगी वो उत्तर किशोरावस्था होगी, यानी कि पहला वाला विकल्प आपका सही होगा।
अंतिम और लास्ट प्रश्न है, जैसा कि मैं बताया टोटल आपको 150 प्रश्न मिलेंगे। आपको 50-50 प्रश्न करके तीन पार्ट दिए हैं, तो ये तीसरा पार्ट है, उसका अंतिम प्रश्न है, किसके अनुसार किशोरावस्था अपराध प्रवृत्ति के विकास का नाजुक समय है? जर्सेल्ड, रास, वैलेंटाइन या फिर किलपैट्रिक। राइट आंसर आपका होगा वैलेंटाइन। वैलेंटाइन के अनुसार किशोरावस्था अपराध प्रवृत्ति के विकास का नाजुक समय है। तो यहीं पर आज के बाल विकास के शैशवावस्था, बाल्यावस्था और किशोरावस्था के 150 प्रश्न की जो सीरीज थी यहीं पर समाप्त होती है। आगे किस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए ये भी आप कमेंट्स के माध्यम से बता सकते हैं। तो इस वीडियो को आपको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो जल्दी ही दोस्तों एक नई वीडियो के साथ मिलेंगे, जब तक के लिए धन्यवाद।